हेलो एब्रिवान आज हम व्यांजन्वन अणा को सीखेंगे इसको बोलते वक्त नाक के उपर से हवा बाहर निकालना होता है अणा ये क्या है अणा ये पहले यू की तरह हम लिखेंगे लेकिन बिल्कुल यू नहीं होगा ऐसे ही एक कव लाइन नीचे से उपर से नीचे टक लाके फिर इसको उपर टक लेके जाना होता है फिर एक स्टैंडिंग लाइन और उपर से स्लिपिंग लाइन डालकर अना को पूरा किया जाता है हम अपनी अक्षर की रन में पेज नमबर 31 में देखेंगे अना ये कामसा वर्ण है अना अना से पहले वर्ण से शुरू होने वाली कोई चित्र और उनके नाम नहीं होते है इसलिए ये खाली अना से खाली क्या अना से खाली अब हम देखेंगे अना को हम ट्रेस करके कैसे पुरा करेंगे ये यू की तरह लिखा स्टेंडिंग लाइन फिर उपर से स्लेपिंग लाइन ये यू की तरह लिखा स्टेंडिंग लाइन उपर से स्लेपिंग लाइन आप लोग भी ऐसे ही अणाओं को लिखकर पूरा कीजिए तो आज हमारी व्यंजनवन की नंबर थार्ड वाली जो लाइन है वो भी खतम हुआ है तो हम इन लाइन को पढ़कर याद कर लेंगे क्या है ये अब नीचे एक वर्ड दिया है चित्र देखकर चही व्यंजन पर टिक का सिल मिशान लगाओ हम चित्र देखकर जो सही पहला वर्ड है उसको हम टिक करेंगे ये दो से डमरू हमने पढ़ा है ना दो से डमरू तो ये दो में हम टिक करेंगे ये थो से ठथेरा ये थो से ठथेरा ये थो से टमाटर ये ठो से ठोलक ये धौ से धोलक अमिजे कौँ धूल एतु हिंडित की कोई धोलक धो से धोलक तो आज हमने व्यंजन वर्ण तीन नमबर वाली लाइन खतम की है क्या है तीन नमबर वाली लाइन त, ठ, ड, ध, अन तो चलिए लेखन कला में हम इसको आज प्रैक्टिस करेंगे लेखन कला में सबसे उपर आज का डेट लिखेंगे अना से कोना, मतलब यह सब जो कोना है यह है कोना एक अना लास्ट में, एंडिंग में जुरकर जो एक शब्द बनता है वो है कोना अना कोना, अना को हम कैसे लिखेंगे पहले यू की तरह लिखेंगे यह लिखा हमने यू की तरह फिर स्टैनिंग लाइन, फिर उपर से स्लिपिंग लाइन डाल कर इसको पूरा करेंगे यह यू लिखा, बिलकुल आसान है आप लोग इसको लिखने से फटा-फट आ जाएगा आप लोग प्रैक्टिस कीजिए ऐसे ऐसे मैं खाली जगह में दिखाती हूँ ये यू की तरह ये स्टैंडिंग लाइन ये उपर से स्लिपिंग लाइन डाल कर हमने पूरा किया अना ये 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 स्टैंडिंग लाइन और उपर से स्लिपिंग लाइन डाल कर हमने अना को पूरा किया तो चलिए बच्चो अब हम कॉपी में भी इसको करकर खटम करेंगे अना से खाली अना को हम कैसे लिखेंगे ये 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 की तरह लिखा फिर यू की तरह लिखा standing line उपर से sleeping line चलिए बच्चो आप लोग आज अना को लिखकर complete कीजिए ऐसे और ऐसे ये ऐसे आप लोग लिखते रहिए मैं भी अपनी कॉपी को लिखकर पूरा कर लेती हूँ सबसे उपर हमने डेट लेती है